भारत में कोरुना वारस के मामलों में गिरावट का सिलसिला जारी है रविवार को लगातार चौथा दिन रहा जब नाए मामले दो लाग से कम रहे पूर्वोतर के कुछ राज्यों को छोड़ दें तो लगभग पूरे देश में केसेज घटे है दूसरी लहर में कोरुना वारस के नए मामलों में जितनी तीजी से इजाफा हुआ था उतनी ही रफ़तार से केसीज कम भी हो रहे है दूसरी लहर में 69 डेली केसीज में 50 प्रतिशत की गिरावट पहली लहर के मुकाबले आधे समय में दर्ज की गई पहली लहर में आउसर डेली किसिज 17 सितंबर कूप पीक पर थे चह हफतों बाद यानी 30 अक्टूबर को आँकड़ा आधा रह गया हालाकि रोज मौतों के आँकड़े में उतनी 30 गिरावट नहीं देखी गई साथ दिन के आधार पर डेली मौतों का आउसर पीक से करीब 18 प्रतिशत तक कम हुआ है किंद्री स्वस्त मंत्राले द्वारा रविवार सुबह जारी किये गए आकड़ों के मुताबिक भारत में कोरोना वारस के एक दिन में 1,65,593 मामले दर्ज किये गए जो की 46 दिनों में संक्रमण के सबसे कम मामले हैं इसके साथ ही देश में संक्रमण के मामलों की कुल संख्या 2,78,94,800 पर पहुच गई है आकड़ों के मुताबिक डेली केसे इसकी दर्ग गिर कर 8.02 प्रतिशत रह गई है जो लगातार पांचवे दिन 10 प्रतिशत से कम है जबकि साप्ता ही एक संक्रमण दर 9.36 प्रतिशत है देश में विमारी के कारण जान गवाने वाले लोगों की संख्या बढ़कर 3,25,972 हो गई पिछले 24 घंटे में 3,460 मरीजों की मौत हुई है देश में फिलहाल इलाज कर आ रहे मरीजों की संख्या कम होकर 21,14,508 रह गई जो कि कोरोना के कुल मामलों का 7.58 प्रतिशत है वही कोरोना वारे से रिकवर होने वाले लोगों की राष्ट्रिये दर 91.25 प्रतिशत है आकड़ों के मुताबिक इस बिमारी से उबरने वाले लोगों की संख्या बढ़कर 2,54,54,320 हो गई जबकि मृत्यूदर 1.1,7 प्रतिशत है मंत्राले ने बताया कि शनिवार को कोरोना के लिए 20,63,849 सेंपल्स की जाच की गई इसके साथ ही अब तक कुल 34,31,83,748 सेंपल्स की जाच की जाच चुकी है NBT Online की रिपोर्ट